अंध्रागास यानिस वतंत्रता का दिन freedom का दिनी तो हमने सोचा कि क्यों ना इस Independence Day पर आपको ऐसे चार investment tools बताएं जो आपको financials freedom दिला सकते हैं ताकि इस Independence Day के मौके पर आप अपना निवेश शुरू कर सके Risk Diversification के लिए best है mutual funds यहां आपका पैसा securities और debt, equity, gold जैसे asset category में बटा होता है जिससे आपका risk spread हो जाता है आप छोटे amount से भी निवेश शुरू कर सकते हैं यह cost efficient है और flexible भी यहां risk जितना जादा है return भी उतना ही तो अपने risk appetite की इसाब से आप invest कर सकते हैं mutual funds की एक और category है ELSS ELSS is a quite popular scheme equity linked saving scheme equity या equity related products में निवेश करती है यहां आप 3 सालों के lock-in period के लिए निवेश कर सकते हैं जो के सबसे short lock-in period है for any investment mutual fund की बस इसी category में आपको मिलता है ATC में deduction का फायदा yes, it's a risky investment क्योंकि market से linked है but long term में it can provide you best returns is buying ULIP with it? yes, if you invest for long term it can beat other investment options ULIP आपको ELSS mutual funds से better return दे सकता है long term में उपर से आपको या triple फायदा मिलता है return और protection के साथ tax benefit का यह investment भी capital market से link होता है जहां आपका पैसा equity और debt funds में लगाया जाता है इसमें inbuilt insurance plan होता है premium पर tax shoot मिलती है and debt benefit भी tax free होता है national pension scheme retirement के लिए most preferred options में से एक है आज से 20 साल, 30 साल बाद आपको पैसो की शिंता ना करनी पड़े इसके लिए आप अभी से पैसे जोड़ सकते हैं और tax benefits के तो क्या कहने ETC में जो आप 1.5 लागा benefit ले रहे हैं उसके उपर से 50,000 पर शूट मिलती है याँ याने की 2,000,000 की बचट अब साट की उम्र तक इसमें निवेश करेंगे और फिर 60% कॉर्पस मिकाल सकते हैं बचे हुए 40% से आपको हर महिने pension की तोर पर income आती रहती है Financial independence बस investment से नहीं आती है यह आती है sense of security से sense of protection से और यह आपको देता है इंशोरेंस चाहें लाइफ इंशोरेंस हो या फिर हेल्प इंशोरेंस पीब यूजली इंशोरेंस इन देर financial planning बट इस क्वाइट नेसेसरी कि आप इंशोरेंस कुछ जगे दें अपनी प्लानिंग में ताकि ही अगर आपको इमर्जिंसी में कोई भी ज़रूरत पढ़े तो आपको पास हेल्प अवेलिबल हो इस आपको इस इंडिपेंडेंस देपर तयार करें आपके लिए ऐसा पोर्टफोलियो जो आपको दे स्टाच में फानेंशल फीड़ और जी बिजनस की टीम की तरफ से आपको धेरो शुब कामना है स्वतंतरता दिवस के लिए